Kalka और पिंजौर शहर में धारा सात ए की वजह से रजिस्ट्रियाँ बंद हैं। कलेक्ट रेट बढ़ने से भी रजिस्ट्रियाँ बंद हो चुकी हैं, लोग परेशान हैं। तहसील Kalka एडवोकेट वेलफेयर एसोसिएशन के प्रवक्ता एवं एडवोकेट राकेश करोतिया ने शनिवार को बताया कि वैसे ही पिंजौर और Kalka शहर में धारा सात ए लगी है, जिसकी वजह से रजिस्ट्रियाँ बंद पड़ी हैं और हज़ारों लोग परेशान हो रहे हैं। एसोसिएशन के प्रवक्ता एवं एडवोकेट राकेश करोतिया ने बताया कि इन दिनों प्रशासन की ओर से नए सिस्टम को अपग्रेड किया जा रहा है, क्योंकि प्रशासन ने बताया था कि नए कलेक्ट रेट बढ़ गए हैं, जिस कारण नए सिस्टम को अपग्रेड किया जा रहा है, जिसमें टाइम लग रहा है, जिस कारण एक हफ्ते से सारी रजिस्ट्रियाँ बंद पड़ी हैं और लोग परेशान हो रहे हैं। पिछले एक हफ्ते से Kalka और पिंजौर और गांव की जनता बेहद परेशान हो चुकी है, जिस कारण अन्य कामकाज भी लटके पड़े हैं। उन्होंने बताया कि उम्मीद है कि सोमवार को रजिस्ट्रियां शुरू हो सकती हैं। वैसे तहसील Kalka में आने वाले प्रतिदिन सैकड़ों लोग परेशानी का सामना कर रहे हैं।